नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 5 सितंबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले गुरुओं के सम्मान में शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। अब एक नजर सुर्खियों पर। आज है शिक्षक दिवस, जानिए महत्व और इतिहास। राज्य में पैंतालीस हजार गांवों में से सिर्फ 1100 का सर्वे ही हो पाया है पूरा। टेक्सटाइल या लेदर के क्षेत्र में बस एक क्लिक से पाए रोजगार। टीम इंडिया की खराब फील्डिंग पर फैंस हुए नाराज। रोवर के बाद लैंडर विक्रम भी स्लीप मोड में। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Oil and Natural Gas Corporation Limited में 2500 पदों पर भर्ती। Oil and Natural Gas Corporation Limited के द्वारा अप्रेंटिस के 2500 पदों पर बहाली के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत 1 सितंबर से हो चुकी है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 20 सितंबर तक निर्धारित की गई है। ऐसे में आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवार 20 सितंबर तक ओएनजीसी की आधिकारिक वेबसाइट O N G C India dot com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में उम्मीदवार इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए वेबसाइट पर जारी किए गए नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख लें। आज है शिक्षक दिवस, जानिए महत्व और इतिहास। आज यानी कि 5 सितंबर को पूरा देश शिक्षक दिवस मना रहा है। बता दें कि आज के दिन को लेकर एक विशेष कारण है। दरअसल इस दिन सन अठारह सौ अट्ठासी को भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म हुआ था। बता दें कि उन्नीस सौ बासठ में जब डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने भारत के दूसरे राष्ट्रपति के रूप में पदभार संभाला तो उनके छात्र 5 सितंबर को एक विशेष दिन के रूप में मनाने की अनुमति मांगने के लिए उनके पास पहुंचे, जिस पर उन्होंने छात्रों से समाज में शिक्षकों के अमूल्य योगदान को बताने के लिए 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाने का अनुरोध किया। तब से ही आज के दिन को स्कूलों, कॉलेजों, विश्वविद्यालयों और शैक्षणिक संस्थानों में शिक्षकों के सम्मान के लिए शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। आज के दिन विद्यार्थियों के द्वारा अपने शिक्षकों के लिए कई तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे दीपक ठाकुर के बारे में। दीपक ठाकुर एक भारतीय गायक है। दीपक को बड़ा break film Gangs of Wasseypur part एक 2012 के गाने हमनी के छोरी के से मिला। इसके बाद दीपक के अन्य फिल्मों के लिए भी गाने गाए और बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक नई आवाज बन गए। वह कलर्स टीवी के सबसे लोकप्रिय रियलिटी शो बिग बॉस बारह के प्रतियोगी भी रह चुके हैं। इस शो में उन्होंने कॉमनर उर्वशी के साथ एंट्री की थी। दीपक कुमार ने छोटी उम्र में ही गायन सीखना शुरू कर दिया था। बचपन से ही गायन उनका जुनून था और इसलिए उनका परिवार अपने गृहनगर अतहर गांव से muzaffarpur आ गया। शुरुआत में दीपक शादियों, जागरणों और अन्य छोटे समारोहों में गाते थे। इसके अलावा उनका एक यूट्यूब चैनल भी है जिसका नाम दीपक ठाकुर है। यहाँ उन्होंने कई हिंदी, पंजाबी और भोजपुरी गाने अपने अंदाज में गाकर लोगों के बीच शेयर किए हैं।
बीज वितरक बनकर ऐसे करें अच्छी कमाई। अगर आप भी बीज वितरक बनना चाहते हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। दरअसल राज्य में जिला स्तर पर बीज वितरक यानी कि डिस्ट्रीब्यूटर बनने का सुनहरा अवसर है। बता दें कि kishanganj, supaul, अररिया, saharsa, katihar, बांका, khagaria, madhepura, अरवल, siwan, बेगूसराय, jamui, lakhisarai और munger जिला में जिला अनुज्ञप्ति धारक इच्छुक प्रतिष्ठान व्यक्ति विभिन्न फसलों के बीज विपणन हेतु आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए बिहार राज्य बीज निगम लिमिटेड के website H T T P colon slash slash B R B N dot Bihar dot G O V dot in पर दिए गए लिंक पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन करना होगा। मालूम हो कि आवेदन करने के लिए वेबसाइट पर उपलब्ध चेकलिस्ट के अनुसार वांछित कागजातों की आवश्यकता पड़ेगी। बिहार में चेहल्लुम की छुट्टी की तारीख बदली। बीते दिन सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार में चेहल्लुम की छुट्टी की तारीख में बदलाव करते हुए अब इसे 7 सितंबर कर दिया गया है। बता दें कि पहले छुट्टी की तारीख 6 सितंबर निर्धारित की गई थी, जिसे बदलकर अब 7 सितंबर कर दिया गया है। मालूम हो कि तारीख में बदलाव चांद न दिखाई देने के कारण किया गया है। हालांकि इस बदलाव से शिक्षकों को बड़ी राहत मिली है, क्योंकि विभाग की ओर से हाल ही में जन्माष्टमी की छुट्टी को रद्द कर दिया गया था। ऐसे में 7 तारीख को चेहल्लुम को लेकर मिली छुट्टी के कारण एक दिन स्कूल में छुट्टी रहेगी। बता दें कि सामान्य प्रशासन विभाग ने इसकी जानकारी राजभवन, सचिवालय, वित्त विभाग, ई गजट कोषांग, सभी विभाग, कमिश्नरी, जिलाधिकारी समेत तमाम सरकारी कार्यालय को भेज दी है। राज्य में पैंतालीस हजार गांवों में से सिर्फ 1100 का सर्वे हो पाया है पूरा। राज्य के कुल गांव पैंतालीस हजार है, लेकिन इसमें से केवल 1100 गांव ही ऐसे हैं जिनके जमीन सर्वे का काम पूरा हो पाया है। मालूम हो कि यह जमीन सर्वे का काम बीते चार सालों से चल रहा है। ऐसे में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का यह लक्ष्य है कि दिसंबर 2024 तक सभी गांवों में सर्वे पूरा करा लिया जाए। बता दें कि सरकार की ओर से सर्वे कराने का निर्णय वर्ष 2012 से शुरू किया गया था, जिसके बाद इस काम में वर्ष 2019 में तेजी लाई गई, लेकिन इसके बावजूद भी अब तक मात्र दो दशमलव चार फीसदी गाँवों का ही सर्वे हो पाया है। जबकि राज्य सरकार का कहना है कि राज्य में अपराध के 50 फीसदी से अधिक मामले जमीन से जुड़े होते हैं। मालूम हो कि जिन 20 जिलों में जमीन सर्वे का कार्य जारी है, उनमें से 10 जिलों में स्थायी बंदोबस्त पदाधिकारी नहीं है। ऐसे में विभाग की योजना है कि 10,101 कर्मियों की बहाली करने के बाद एक साथ अगले साल सभी पैंतालीस हजार मौजों में काम शुरू कर पूरा कर दिया जाए। रोवर के बाद लैंडर विक्रम भी स्लीप मोड में। बीते दिन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि भारत के चंद्रयान तीन मिशन का विक्रम लैंडर स्लीप मोड में चला गया है। इसरो द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि विक्रम लैंडर लगभग आठ बजे स्लीप मोड में सेट हो गया।
इससे पहले चा S T E, Rambha L P और I L S A payload द्वारा इन सीटू प्रयोग नए स्थान पर किए जाते हैं। एकत्र किया गया डेटा पृथ्वी पर प्राप्त होता है। पेलोड अब बंद कर दिए गए हैं, लैंडर रिसीवर चालू रखे गए हैं। सौर ऊर्जा खत्म हो जाने और बैटरी खत्म हो जाने पर विक्रम प्रज्ञान के बगल में सो जाएगा। 22 सितंबर 2023 के आसपास उनके जागृत होने की उम्मीद है। यह हॉप से पहले और बाद की छवियां हैं। इससे पहले इसरो द्वारा जानकारी दी गई थी कि विक्रम फिर से चांद पर सॉफ्ट लैंडेड हुआ। विक्रम लैंडर ने अपने मिशन के उद्देश्यों का पार कर लिया। यह सफलतापूर्वक एक हॉप प्रयोग से गुजरा। सीएम नीतीश ने डेंगू की रोकथाम को लेकर की उच्च स्तरीय समीक्षा। इन दिनों राज्य में लगातार डेंगू के मामलों में बढ़ोतरी हो रही है। इसको देखते हुए बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा डेंगू की रोकथाम को लेकर उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की गई, जिसमें उन्हें निर्देश दिया गया कि डेंगू को लेकर स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट मोड में रहे और अस्पतालों में सभी जरूरी चीजों की व्यवस्था रखी जाए। उन्होंने कहा कि ब्लड बैंक में प्लेटलेट्स की उपलब्धता सुनिश्चित की जाए, सभी जगह डेंगू रोधी दवा का छिड़काव नियमित रूप से करवाएं। इसके अलावा सभी जगह साफ सफाई की पूरी व्यवस्था रखी जाए। लोगों को जागरूक करने के लिए व्यापक प्रचार प्रसार कराएं। होर्डिंग, समाचार पत्रों एवं अन्य प्रचार माध्यमों का उपयोग कर लोगों को डेंगू से बचाव के लिए सचेत करें और अस्पतालों में बेडों की संख्या पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध रहे और मरीजों को इलाज में किसी प्रकार की असुविधा न हो, इसका भी ध्यान रखा जाए। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जगन्नाथ मंदिर के बारे में। बोधगया में महाबोधि मंदिर से उत्तर में 25 फीट की दूरी पर स्थित जगन्नाथ मंदिर बिहार का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। मुख्य मंदिर में भगवान श्री कृष्ण, बलराम व देवी सुभद्रा की भव्य विग्रह मूर्तियां स्थापित है। इस मंदिर परिसर में राम जानकी मंदिर की भी स्थापना की गई है, जो नवनिर्मित है। मंदिर का मुख्य द्वार दक्षिण दिशा में और साथ ही यहाँ एक पीपल का पेड़ देखने को मिलेगा, जो काफी समय से मंदिर परिसर में है। प्राचीन परंपरा के अनुसार जगन्नाथ मंदिर में हर एक दिन दोपहर 12 बजे से 2 बजे के बीच महाप्रसाद का भगवान को भोग के बाद भक्तों के बीच वितरण होता है। इसमें रविवार से शुक्रवार तक चावल, दाल, सब्जी, पापड़ आदि और शनिवार को खिचड़ी का भोग बनता है। प्रत्येक वर्ष जून जुलाई के महीने में उड़ीसा स्थित जगन्नाथपुरी से रथ यात्रा के आरंभ के साथ बोध गया स्थित जगन्नाथ मंदिर से भी रथ यात्रा का भव्य आयोजन होता है। बिहार के सभी स्कूलों की निगरानी होगी और सख्त। बिहार के सभी स्कूलों की निगरानी को और सख्त किया जा सके, इसको लेकर जिला और प्रखंड स्तर पर जल्द ही परियोजना प्रबंधन इकाई कार्य करने लगेगी। बता दें कि इसको लेकर जिलों में जिला प्रबंधक की तैनाती शुरू हो गई है और अब तक करीब 50% जिले ऐसे हैं जहां इनकी तैनाती हो चुकी है। वहीं बाकी जगहों पर तैनाती की प्रक्रिया तेजी से चल रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इकाइयों के गठन के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा जुलाई के अंतिम सप्ताह में निर्देश दिया गया था। इसके बाद से ही प्रबंधकों के चयन की कार्रवाई शुरू कर दी गई थी। बता दें कि इस टीम में जिला और प्रखंड में पूर्व से कार्यरत कुछ कर्मियों को भी रखा गया था, जो कि जिला स्तर से किए जा रहे कार्यों में टीम पदाधिकारियों को सहयोग करेगी और साथ ही निगरानी और निरीक्षण से जुड़े अनाकदों को भी अपडेट करने का काम करेगी।
अनुकंपा पर नियुक्ति के अब ये भी होंगे हकदार। सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अनुकंपा पर नियुक्ति को लेकर एक एकीकृत मार्ग निर्देशन जारी किया गया है, जिसके तहत अब अगर सेवा काल में किसी राज्यकर्मी की असामयिक मृत्यु हो जाती है तो अनुकंपा के आधार पर उसकी दूसरी पत्नी या उसके बच्चे भी नियुक्ति के हकदार होंगे। बस इसकी शर्त यह है कि शादी सरकार की पूर्व अनुमति से हुई हो। हालांकि अनुकंपा पर नियुक्ति में प्रथम वरीयता पहली पत्नी को ही दी जाएगी, वहीं दूसरी पत्नी के नाम पर तभी विचार किया जाएगा जब पहली पत्नी के द्वारा इसके लिए अनापत्ति और शपथ पत्र दिया जाए। इसके अलावा दत्तक पुत्र व दत्तक अविवाहित पुत्री को भी अनुकंपा पर नौकरी का प्रावधान है, लेकिन इसकी शर्त यह है कि उनकी adoption Hindu adoption and maintenance act 1950 के प्रावधानों के अनुसार हुई हो। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अनुकंपा के आधार पर समय समय पर सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा विभिन्न विभागों द्वारा मार्ग निर्देशन मांगे जाते हैं। टेक्सटाइल या लेदर के क्षेत्र में बस एक क्लिक से पाएं रोजगार। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अगर आप टेक्सटाइल और लेदर के क्षेत्र में अनुभवी कारीगर हैं और बिहार में रोजगार न मिलने की वजह से आप बिहार से बाहर के राज्यों में काम कर रहे हैं, लेकिन आप अपने राज्य वापस आना चाहते हैं और यहाँ काम करना चाहते हैं, तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल बिहार में लग रहे नए उद्योगों को अनुभवी कारीगर की जरूरत है। ऐसे में H T T P S colon slash slash Bihar है तैयार डॉट इन पर जाकर अपनी जानकारी दर्ज कर सकते हैं या गूगल प्ले स्टोर से कुशल श्रमिक ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इस वेबसाइट पर एम्प्लॉयर्स भी अपनी जरूरतों को दर्ज कर सकते हैं और कुशल कारीगर को आसानी से काम पर रख सकते हैं। दुर्गा पूजा तक सभी स्वास्थ्य संस्थानों में शुरू होगी दीदी की रसोई। बीते दिन सोमवार को बिहार के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपने सरकारी आवास पांच सर्कुलर रोड में छह स्वास्थ्य संस्थानों में दीदी की रसोई सेवा का शुभारंभ करते हुए यह जानकारी दिया गया कि एक महीने के भीतर राज्य के सभी मेडिकल कॉलेजों, अनुमंडल अस्पताल व जिला अस्पतालों में दीदी की रसोई शुरू हो जाएगी। उन्होंने कहा कि विभाग का मकसद केवल बेहतर स्वास्थ्य मुहैया कराना नहीं है, बल्कि रोजगार उपलब्ध करवाना भी है। उन्होंने बताया कि अब तक राज्य में उनहत्तर स्वास्थ्य संस्थानों में दीदी की रसोई सेवा शुरू हो चुकी है, जिससे कि सत्तासी हजार भर्ती मरीजों को खान पान की सुविधा दी जा रही है। इसके साथ ही इससे अब तक चौबीस करोड़ का व्यापार भी हो चुका है। बिहार के ये तीन प्रोजेक्ट इसी साल होंगे पूरे। बिहार के तीन प्रोजेक्ट इसी साल पूरे होने वाले हैं, जिनमें बोधगया में सौ बेड का गेस्ट हाउस, vaishali में बुद्ध सम्यक दर्शन संग्रहालय और patna में बापू टावर शामिल है। बता दें कि इसका निर्माण होने से राज्य में पर्यटन का विकास होगा। मालूम हो कि इन तीनों परियोजनाओं की अनुमानित लागत करीब साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए है, जिसमें बोधगया के अतिथि गृह के निर्माण में कुल लागत करीब एक सौ छत्तीस करोड़ रुपए, वहीं vaishali में बुद्ध सम्यक दर्शन संग्रहालय के निर्माण में लगने वाला कुल लागत करीब पाँच सौ पंद्रह करोड़ रुपए है और बिहार की राजधानी patna में बन रहे बापू टावर के निर्माण में कुल लागत एक अरब बहत्तर लाख रुपए है। बता दें कि बिहार में हर साल देसी पर्यटकों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में पर्यटन विभाग की ओर से राज्य भर के सभी पर्यटन सर्किट के रास्तों में सुविधाएं बढ़ाने का निर्णय लिया गया है।
बिहार में अब ड्रोन से होगी दवाओं और इंजेक्शन की सप्लाई। बीते दिन पटना एम्स के कार्यकारी निदेशक डॉक्टर गोपाल कृष्ण पाल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बहुत जल्द ही पटना एम्स की गिनती देश के उन पहले एम्स में होगी जो दूर दराज और दुर्गम क्षेत्रों में आवश्यक दवाओं, टीकों, ए एंटी स्नेक वेनाम की आपूर्ति के लिए ड्रोन का इस्तेमाल करेगा। बता दें कि मेरी जानकारी के अनुसार इस ड्रोन का इस्तेमाल राज्य में आपातकालीन स्थिति या बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाओं के दौरान किया जाएगा। मालूम हो कि इस ड्रोन को संचालित करने के लिए आवश्यक मंजूरी और जनशक्ति के अलावा खरीद और लॉजिस्टिक औपचारिकताएं साल के अंत तक पूरी होने की संभावनाएं हैं और इसकी सेवा अगले साल से शुरू होने की संभावना है। डॉक्टर गोपाल कृष्ण पाल के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पटना एम्स के 400 किलोमीटर के दायरे में लगभग 10 आउटरीच केंद्र स्थापित किए जाएंगे, जहां हम ड्रोन के माध्यम से आवश्यक दवाएं, टीके और एएसबी तक पहुंचा सकते हैं। इस परियोजना की स्थायी लागत 15 करोड़ रुपए है। नब्बे कार्टन शराब के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के siwan के बसंतपुर और राघनाथपुर थाना क्षेत्र का है, जहां siwan मद्य निषेध विभाग के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर एक स्कॉर्पियो और एक कार से कुल 90 कार्टन विदेशी ब्रांड की शराब बरामद की गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा दो तस्कर को भी गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान संजय कुमार और मुन्ना कुमार के रूप में की गई है। पुलिस के द्वारा स्कॉर्पियो और कार को जब्त कर आगे की कार्रवाई की जा रही। बता दें कि बरामद शराब की कीमत लाखों में बताई जा रही है। प्रदेश के अधिकांश जिलों में बारिश और वज्रपात की संभावना। प्रदेश में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में इन दिनों लोगों को उमस और गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। पिछले दिनों राजधानी पटना के साथ ही प्रदेश के अन्य जिलों में हुई बारिश के बाद से लोगों को थोड़ी राहत मिली है। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार 6 सितंबर तक प्रदेश में बारिश होने की पूरी संभावना जताई गई है। इस दौरान वज्रपात और मेघ गर्जन की भी संभावना जताई गई है। बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार आज यानी कि 5 सितंबर को राज्य के अधिकांश जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। वहीं कल यानी कि 6 सितंबर को प्रदेश के उत्तर पूर्व और दक्षिणी जिलों में एक या दो स्थानों पर बारिश होने की पूरी संभावना जताई जा रही है। जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में सीएम ने इक्यावन लोगों की सुनी समस्याएं। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जनता दरबार आयोजित किया गया, जिसमें CM Nitish Kumar के द्वारा विभिन्न विभागों से जुड़े कुल इक्यावन मामले सुने गए और उनकी समस्या का निदान निकाला गया। बता दें कि इस दौरान सीएम नीतीश के पास एक महिला फरियादी पहुंची, जिसने कहा कि उनके शिक्षक पति के द्वारा पत्नी और बच्चे को छोड़ दिया गया है, जिससे कि वे दर दर की ठोकरें खा रही हैं। वहीं supaul से आई एक दूसरे फरियादी ने कहा कि उनके सरकारी जमीन पर अतिक्रमण कर लिया गया है, उसे मुक्त कराया जाए। गोपालगंज जिले से आए एक व्यक्ति ने मुख्यमंत्री से आग्रह करते हुए कहा कि मेरे निजी मकान में रह रहे किराएदार द्वारा अनुचित हक जताया गया है, इसके लिए थाने में मामला दर्ज कराए जाने के बाद भी प्रशासन की तरफ से कोई कदम नहीं उठाया जा रहा।
भागलपुर जिले से आए एक युवक ने मुख्यमंत्री से गुहार लगाते हुए कहा कि दबंगों द्वारा मेरी निजी जमीन को जबरन उनके नाम रजिस्ट्री कराने का दबाव बनाया जा रहा और नहीं करने पर धमका रहे हैं। भागलपुर जिले से ही आए एक अन्य बुजुर्ग ने मुख्यमंत्री से आग्रह करते हुए कहा कि मेरी निजी जमीन पर पड़ोसियों द्वारा जबरन मकान बनाया गया है, इसकी शिकायत करने के बाद भी किसी प्रकार की कोई सुनवाई नहीं हो रही। मुख्यमंत्री के सामने इस तरह के कई मामले आए, जिसको लेकर सीएम के द्वारा संबंधित विभाग को जाँच कर उचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया। बिहार के बाहर से गाय खरीदने पर ही मिलेगा अनुदान। राज्य में दूध उत्पादन में बढ़ोतरी हो सके, इसको लेकर पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के गव्य निदेशालय के द्वारा एक फैसला लिया गया है, जिसके तहत अब बिहार के बाहर की गाय खरीदने पर ही अनुदान दिए जाएंगे। दरअसल अब तक लाभुक के द्वारा राज्य के अंदर ही दूसरे जिले से या गांव के आसपास की गाय खरीद कर अनुदान का लाभ पाते थे, जिससे कि राज्य के कुल दूध उत्पादन में वृद्धि नहीं हो पाती थी। ऐसे में विभाग की ओर से अनुदान देने को लेकर यह शर्त रखी गई है ताकि राज्य में दूध उत्पादन में वृद्धि हो सके। इस बारे में गव्य विकास निदेशालय के निदेशक संजय कुमार के द्वारा बताया गया है कि अनुदान योजना के तहत लाभुक पशु आपूर्तिकर्ता राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड डेयरी सर्विस से क्रय समिति की अनुशंसा या खुद भी बाहर से गाय खरीद सकते हैं। बता दें कि समग्र गव्य विकास योजना के तहत आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत 15 सितंबर से होने वाली है, जो कि 15 अक्टूबर तक जारी रहेगी। इसके तहत किसी भी तरह की उन्नत नस्ल की गाय खरीदी जा सकती है। जीतन राम मांझी ने शराबबंदी पर उठाया सवाल। बीते दिन बिहार सरकार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा मदनपुर प्रखंड सिरौंधा गांव में स्वर्गीय गोविंद यादव के स्टेडियम में आयोजित अमर शहीद नीलांबर पीताम्बर फुटबॉल टूर्नामेंट के फाइनल मुकाबले में संशोधन करते हुए शराबबंदी पर सवाल उठाते हुए कहा गया कि आज की सरकार शराबबंदी कानून की आड़ में पाँच लाख गरीबों को जेल में बंद करके रखी हुई है। आज उन सभी लोग का परिवार दाने दाने का मोहताज हो गया है और यह बेदर्दी सरकार को यह नहीं दिख रहा। तारी एक नेचुरल जूस है, इसे निकालने और बेचने में बहू और बेटियां भी काम करती थी, परंतु वर्तमान सरकार के दबाव में पुलिस उन पर जुल्म ढा रही है। उन्होंने कहा कि शराबबंदी के नाम पर गरीब और वंचित लोगों को शोषित किया जा रहा, लेकिन बड़े-बड़े शराब माफिया को नहीं पकड़ा जाता है, बल्कि खगड़ा और झोपड़ी में रहने वाले लोगों के घर में छापेमारी किया जाता है और उसे पकड़कर जेल भेजा जाता। इतना ही नहीं, आज पुलिस पीने वाले के घर में भी शराब रखकर गरीब तबके के लोगों को फंसा देती है। तेजस्वी यादव ने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर बढ़ाया कदम। बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा बिहार की राजधानी patna समेत दूसरे शहरों में साफ सफाई और मूलभूत सुविधाओं को लेकर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक की गई और इस मुद्दे पर गंभीर चर्चा की गई। बता दें कि बीते दिन हुए इस बैठक में राज्य को 20 क्लस्टर में बांटकर प्रोसेसिंग एंड डिस्पोजल का कार्य आधुनिक तकनीक के माध्यम से करने का फैसला लिया गया है। मालूम हो कि patna क्लस्टर में patna महानगर क्षेत्र के सभी नगर निकाय शामिल होंगे।
वहीं इस प्रोसेसिंग एंड डिस्पोजल फैसिलिटी का निर्माण रामचल बैरिया में छियासी एकड़ भूमि में किया जाएगा ताकि कचरे का निस्तारण हो सके। मालूम हो कि इस बैठक में विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणेश चावला, नगर आयुक्त अनिमेश कुमार परासर और नगर विकास एवं आवास विभाग के अपर सचिव आनंद शर्मा समेत कई अधिकारी मौजूद रहे। टीम इंडिया की खराब फील्डिंग पर फैंस हुए नाराज। बीते दिन भारत और नेपाल के बीच मैच में भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। ऐसे में नेपाल की टीम की ओर से शानदार शुरुआत देखने को मिली, लेकिन जिस तरह टीम इंडिया ने बीते दिन हुए इस मैच में कैच को छोड़ा, उससे फैंस का दिल टूट गया। दरअसल भारतीय फील्डर्स ने शुरुआती पांच ओवर में नेपाल के ओपनर्स को तीन जीवन दान दे दिए, जिसमें से पहला कैच श्रेयस अय्यर ने छोड़ा तो वहीं दूसरा कैच विराट कोहली और तीसरा कैच ईशान किशन के द्वारा छोड़ा गया। ऐसे में फैंस के द्वारा ट्वीट कर खिलाड़ियों पर अपना गुस्सा उतारा गया। बता दें कि फैन के द्वारा लगातार मीम्स की मदद से भारतीय खिलाड़ियों के खिलाफ अपना गुस्सा दिखाया जा रहा है। मालूम हो कि भारतीय टीम की खराब फील्डिंग का यह सिलसिला बीते दिन चार दशमलव दो ओवर तक देखने को मिलता रहा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। रतन टाटा के नेतृत्व में 2008 को society of Indian automobile manufacturers के प्रतिनिधि मंडल ने प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को भेंट की। भारतीय बैंक संघ और भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम द्वारा तैयार एटीएम के जरिए चेक निर्गम करने की तकनीकी प्रणाली को 2011 में अंतिम रूप दिया गया। तमिल भाषा के विद्वान और प्रख्यात समाज सुधारक चिदम्बरम पिल्लई का जन्म अठारह सौ बहत्तर को हुआ था। भारत के दूसरे राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म अठारह सौ अट्ठासी को हुआ था। प्रसिद्ध उपन्यासकार वाचस्पति पाठक का जन्म 1905 को हुआ था। भारतीय क्रिकेटर फिरोज पलिया का जन्म 5 सितंबर 1910 को हुआ था। भारतीय क्रिकेटर प्रज्ञान ओझा का जन्म उन्नीस सौ छियासी को हुआ था। अशोक चक्र विजेता विमान परिचारिका नीरजा भनोट का निधन उन्नीस सौ छियासी को हुआ था। भारत के जाने माने शिक्षाविद और हिंदी साहित्यकार अंबिका प्रसाद दिव्य का निधन उन्नीस सौ छियासी को हुआ था। भारतीय व्यंग्य रचनाकार शरद जोशी का निधन उन्नीस सौ इक्यानवे को हुआ था। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध भारतीय संगीतकार सलील चौधरी का निधन उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। विश्व प्रसिद्ध समाज सेविका मदर टेरेसा का निधन पाँच सितंबर उन्नीस सौ संतानवे को हुआ था। आज के दिन को शिक्षक दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। बालकर में आज हम बात करेंगे रूस भारत संबंधों के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे रूस भारत संबंधों के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर एक ट्वीट खूब वायरल हो रहा है। ट्वीट में डीडी न्यूज लाइव रूस भारत संबंधों पर एक संवाददाता सम्मेलन में वीडियो में बत्तीस दशमलव दो आठ मिनट पर सवाल पूछने वाले पत्रकार ने प्रतिनिधित्व करने का दावा किया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, पत्रकार का डीडी न्यूज से कोई संबंध नहीं है।
व्हाट्सएप आपकी प्राइवेसी को और बेहतर बनाने के लिए ला रहा ये फीचर। मेटा व्हाट्सएप वॉइस और वीडियो कॉल को और सुरक्षित बनाने के लिए एक नए फीचर पर काम कर रहा है। कंपनी प्रोटेक्ट आईपी एड्रेस नाम के एक फीचर पर काम कर रही है, जो कॉल्स के दौरान आपके फोन के आईपी एड्रेस को सेफ रखेगा, यानी कॉलर इसे ट्रेस नहीं कर पाएंगे। आईपी एड्रेस की मदद से आपकी लोकेशन का पता लगाया जा सकता है और आपके साथ कोई भी कुछ गलत कर सकता है। इस समस्या और यूजर्स की प्राइवेसी को बेहतर बनाने के लिए कंपनी इस नए फीचर को ऐप में लाने वाली है। नया फीचर आपको कॉल प्राइवेसी सेटिंग के अंदर दिखेगा। इस फीचर को ऑन करने के बाद आपकी कॉल्स व्हाट्सएप के सर्वर के द्वारा सिक्योर की जाएगी और इसे ट्रस्ट करना मुश्किल हो जाएगा। हालांकि इस फीचर को ऑन रखने से कॉल की क्वालिटी में कमी आ सकती है, क्योंकि व्हाट्सएप के सर्वर के माध्यम से एन्क्रिप्शन और रूटिंग प्रोसेस होती है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। फिलहाल ये अपडेट एंड्रॉइड बीटा के दो दशमलव दो तीन दशमलव एक आठ दशमलव एक पाँच वर्जन में देखा गया है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा दो सितंबर को क्या लॉन्च किया गया? Option A Aditya L one mission, option B Chandrayaan mission, option C अंतरिक्ष यान, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है option A Aditya L one mission. अगला सवाल, हाल ही में किसने ज्यूरिख डायमंड लीग में सिल्वर मेडल जीता है? Option A Murali Sreeshankar, option B Neeraj Chopra, option C Jakub Valeš, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नीरज चोपड़ा। अगला सवाल, हाल ही में पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को केंद्र सरकार ने किसका अध्यक्ष बनाया है? ऑप्शन ए समान नागरिक संहिता, ऑप्शन बी लोक लेखा समिति, option C one nation one election committee, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है option C one nation one election committee. अगला सवाल, मीरतुल अहवाल किसकी रचना है? Option A Mulla Takiya, option B Mirza Nathan, option C Mulla Behbahani, option D Abdul Latif. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मुल्ला बबहानी। अगला सवाल, मध्यकालीन मिथिला के इतिहास के इनमें से क्या महत्वपूर्ण है? Option A Kirtilata, option B Kirti Pataka, option C Varnratnakara, option D इनमें से सभी।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है ए एस दिनेश, के के, रामनवी मांझी, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, अतीक खान, प्रभाष कुमार, सुशील कुमार मोदी, नन्नू कोलू कुमार, मालती भारती, राम रतन वर्मा, पंकज कुमार दास, जितेंद्र ठाकुर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज शिक्षक दिवस के मौके पर आप अपने प्रिय शिक्षक के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।